तीन बंदरों की कहानी नगर में चरितार्थ हो रही, ना कोई बोलने वाला, ना कोई सुनने वाला, ना ही कोई देखने वाला। न्यूज़ नाइन टाइम्स, मध्यप्रदेश प्रभारी चंद्रशेखर महाजन की ब्यूरो रिपोर्ट। मध्यप्रदेश की विधानसभा पंधाना की नगर परिषद पंधाना की तत्कालीन परिषद जो कि कांग्रेस मुक्त रही, अपने कार्यकाल में मुख्य मार्ग नहीं बना पाई और अपने कार्यकाल से मुक्त हो गई, जनता के हित में कुछ ना कर सकी। प्रशासक शासकीय अधिकारी एसडीएम हो गए, जिनके एक के बाद एक ट्रान्सफर होते रहे। पांच महीनों में जनता को उम्मीद दिखी कि अब प्रशासक रोड बनवाएंगे, जो एक मिसाल होगी नगर के लिए। स्थानीय विधायक रामदगोड़े जो विधानसभा के 25 वर्ष के परिसीमन में भाजपा तीसरे विधायक हैं, उनके द्वारानगरपरिषद सीएमओ मंसाराम बड़ोले को निर्देशित कर गांधी चौक में रोड के पूजन का कार्यक्रम रखवाया। कार्यक्रम में रोड की गुणवत्ता पर बातें हुई और समय सीमा की बात भी हुई। रोड भी बना जिसकी शुरुआत पीछे से हुई। निवासरत लोगों के अतिक्रमण भी तोड़े गए जो नहीं टूटना था। बिजली के खंभे जो रोड के चौड़े होने से बीच में आ रहे हैं, साइड से होने चाहिए थे। नगर परिषद और विद्युत मंडल के गतिरोध होने से बीच में ही खड़े हैं। शहर सुंदर हो, चौपाटी बने, महानगरों की तर्ज पर हो, इसलिए रोड निर्माण की शुरुआत पीछे की तरफ से हुई। परिस्थिति जस की तस बनी हुई है। समयावधि की तो सीमा रही नहीं। ठेकेदार काम बंद करता है, चालू करता, कोई कहने सुनने वाला नहीं, ना कोई नियम कानून। भूमि पूजन के समय गुणवत्ता की बात की गई थी, वह सिर्फ बात साबित हुई। गांधी चौक में ही गुणवत्ता विहीन रोड निर्माण हुआ। उसी रोड की गुणवत्ता को लेकर किसने क्या कहा? सीएमओ मंसाराम बड़ोले ने कहा कि ठेकेदार अच्छा काम नहीं करेंगे तो हम उनकी सिक्योरिटी की जमा राशि जब्त कर हम नगर परिषद की तरफ से काम करवाएंगे। खंडवा के समाज सेवी प्रमोद जैन ने भी ठेकेदार पर नाराजगी व्यक्त करते हुए कार्रवाई की मांग की। News nine times.